तो दोस्तों, आप लोगों का हमारे चैनल DS Edu Circle Academy में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए मॉडल प्रश्न पत्र लेकर आया हूं, जो आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। ठीक है, श्रम निरीक्षक और छात्रावास अधीक्षक के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो अभी हाल ही में श्रम निरीक्षक का एग्जाम होने वाला है, तो आप लोग बिल्कुल अपनी तैयारी को इस वीडियो के माध्यम से टेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, कितनी तैयारी हुई है और कितने क्वेश्चन का राइट आंसर दे पा रहे हैं। ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। ठीक है, तो इसमें हम सामान्य अध्ययन के क्वेश्चंस को लिए हैं, जिसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ का इतिहास, भारत का इतिहास, राज्य व्यवस्था, संविधान, अर्थव्यवस्था और भूगोल के क्वेश्चंस को लिए गए हैं। ठीक है, तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, तो आप लोग बिल्कुल इस वीडियो को अंत तक देखें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। और अगर आप लोग चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्लेस कर लीजिए, जिससे नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप मिल सके आपको। ठीक है, सब्सक्राइब करने का बेनिफिट यही है कि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिससे आप लोग अपनी तैयारी को अच्छा से कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। तो अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल DS Edu Circle Academy को सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए, तो छत्तीसगढ़ के इतिहास के क्वेश्चन आ गए हैं। ठीक है, तो क्वेश्चंस है, पहला क्वेश्चन क्या है, अच्छे से अरेंज कर लेते हैं, उसके बाद हम देखते हैं। ठीक है, तो कलचुरीकालीन शासन व्यवस्था में एक गढ़ लगभग कितने गांवों का होता था? तो ऑप्शन ए दिया है 81, ऑप्शन बी दिया है 82 और ऑप्शन सी दिया है 83 और ऑप्शन डी दिया है 84। ठीक है, तो आप लोग इसका राइट आंसर कमेंट कीजिए। ठीक है, तो हम बात करें कलचुरीकालीन शासन व्यवस्था में एक गढ़ जो है कितने गांव का होता था, तो ये जो है इसका राइट आंसर 84 होगा। ठीक है, तो कलचुरीकालीन शासन व्यवस्था में एक गढ़ जो है लगभग 84 गाँव का होता था। ठीक है, हम बात करें कलचुरीकालीन शासन व्यवस्था के बारे में। ठीक है, तो कलचुरीकालीन शासन व्यवस्था जो है में राज्य जो है अनेक गढ़ों में विभाजित था। ठीक है, कलचुरीकालीन शासन व्यवस्था में क्या किया गया था, राज्य को अनेक गढ़ों में विभाजित कर दिया गया था। ठीक है, और प्रत्येक गढ़ में 84 गांव हुआ करते थे। ठीक है, और जो गढ़ के जो प्रमुख होता था वो दीवान कहलाता था। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, गढ़ के जो प्रमुख होता था क्या कहलाता था, दीवान कहलाता था। ठीक है, और 12 गांवों के जो समूह होता था उसको बारहों कहते थे। ठीक है, 12 गांवों के जो समूह होता था उसको बारहों कहते थे। और बारहों का जो प्रमुख होता था उसको क्या बोलते थे, दाऊ बोलते थे। ठीक है, बारहों का जो प्रमुख होता था उसको दाऊ बोलते थे। और सबसे छोटी इकाई की अगर बात करें तो गाँव होती थी। ठीक है, जिसके मुखिया को गौंटिया कहते थे। सबसे छोटी इकाई अगर हम बात करें तो गांव होता था, और गांव के जो मुखिया होता था उसको गौंटिया बोलते थे। ठीक है, तो ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन से रिलेटेड महत्वपूर्ण तथ्य। ठीक है, जो आपको एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दूसरा क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर।
क्या है क्वेश्चंस? बिंबाजी भोसले, कथन दिया हुआ है बिंबाजी भोसले छत्तीसगढ़ के स्वतंत्र शक्तिशाली मराठा शासक थे और कारण दिया है उन्होंने रतनपुर की कलचुरियों से छत्तीसगढ़ जीता। ठीक है, उन्होंने रतनपुर के कलचुरियों से छत्तीसगढ़ जीता। ठीक है, तो कथन कारण वाले प्रश्न है, तो कथन और कारण से रिलेटेड प्रश्न है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन से देख लेते हैं। ऑप्शन ये दिया है कथन और कारण दोनों सत्य है तथा कारण जो है कथन को स्पष्ट करता है, और ऑप्शन भी दिया है कथन और कारण दोनों सत्य है परंतु कारण कथन को स्पष्ट नहीं करता। ठीक है, और अगला ऑप्शन दिया है कथन सत्य है कारण गलत है, और कथन गलत है कारण सत्य है। ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल इसका आंसर दीजिए। तो देख लेते हैं स्टेटमेंट क्या दिया है, कथन क्या दिया है। बिंबाजी भोसले छत्तीसगढ़ के स्वतंत्र शक्तिशाली मराठा शासक थे। ठीक है, तो बिंबाजी भोसले की अगर हम बात करें तो क्या था, छत्तीसगढ़ के स्वतंत्र शक्तिशाली मराठा शासक थे, ये स्टेटमेंट सही है। कारण दिया है उन्होंने रतनपुर की कलचुरियों से छत्तीसगढ़ जीता। ठीक है, तो ये जो स्टेटमेंट है मतलब कारण क्या है, गलत है। ठीक है, उन्होंने रतनपुर की कलचुरियों से छत्तीसगढ़ जीता, ये गलत है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा, कथन सत्य है कारण गलत है। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, कथन सत्य है कारण गलत है। ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेकेंड। ठीक है, तो मराठा शासक रघुजी प्रथम जो है सेनापति भास्कर पंत, ठीक है, मराठा शासक रघुजी प्रथम के सेनापति भास्कर पंत थे। ठीक है, उन्होंने क्या किया, 1741 में रतनपुर कलचुरी के अंतिम शासक रघुनाथ सिंह को पराजित करते हुए यहाँ पर मराठा शासक की नींव रखी। ठीक है, और नागपुर के भोसले राजकुमार बिंबाजी भोसले को छत्तीसगढ़ का प्रथम शासक नियुक्त किया गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके स्क्रीन पर आ चुका है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्या बोला गया है, कलचुरी कालीन शासन व्यवस्था में एक गढ़ लगभग कितने गांव का होता था। ये क्वेश्चन रिपीटेड हो गया है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी 84 था। ठीक है, कोई बात नहीं, चलिए आगे अगले क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कलचुरी नरेश ने कलचुरी नरेश ने कौशल के सोमवंशी शासक से पाली जीता था। कलचुरी शासक कौन था? ऑप्शन ए शंकरगण द्वितीय मुग्धतुंग, और ऑप्शन बी कोकल प्रथम, और ऑप्शन सी बालहर्ष, और ऑप्शन डी युवराज प्रथम। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कलचुरी नरेश ने कौशल के सोमवंशी शासक से पाली जीता था। ठीक है, तो कलचुरी नरेश ने क्या किया था, कौशल के सोमवंशी शासक से पाली को जीत लिया था। और ये कलचुरी शासक कौन था जिसने पाली को जीता था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, शंकरगण द्वितीय मुग्धतुंग ने। ठीक है, शंकरगण द्वितीय मुग्धतुंग ने।
ठीक है, तो कलचुरी शासक शंकरगण द्वितीय ने पाली के क्षेत्र को जीत करके यहाँ पर कलचुरियों की सत्ता स्थापित किया था, परंतु उसकी यहाँ जो विजय था अस्थायी था। ठीक है, उन्होंने जो विजय प्राप्त किया था वो अस्थायी था। ठीक है, तो शंकरगण द्वितीय मुग्धतुंग ने पाली के क्षेत्र को जीत कर, ठीक है, पाली के क्षेत्र को जीत करके यहाँ पर कलचुरी की सत्ता स्थापित किया था, ध्यान में रखेगा। ठीक है, पाली जीतने वाला कौन था? शंकरगण द्वितीय मुग्धतुंग था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर। तो क्वेश्चन क्या है, रतनपुर के किस कलचुरी राजा के सेनापति जगपाल देव ने राजिम के राजीलोचन मंदिर का पुनरुद्धार किया था? तो ऑप्शन ए दिया पृथ्वीदेव द्वितीय, ऑप्शन बी दिया रत्नदेव द्वितीय, और ऑप्शन सी दिया जाजलदेव द्वितीय, और ऑप्शन डी दिया है रत्नदेव तृतीय। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट कीजिए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, पृथ्वीदेव द्वितीय, पृथ्वीदेव द्वितीय। ठीक है, तो पृथ्वीदेव द्वितीय के सेनापति जगपाल देव ने राजिम के राजीलोचन मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। ठीक है, जीर्णोद्धार करवाया था तथा साम्राज्य विस्तार में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाया था। और इन्होंने साम्राज्य विस्तार में क्या किया था, अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। तो रतनपुर के किस कलचुरी राजा के सेनापति जगपाल देव ने राजिम के राजीलोचन मंदिर का पुनरुद्धार किया था? तो पृथ्वीदेव द्वितीय के। ठीक है, पृथ्वीदेव द्वितीय के सेनापति थे जगपाल देव, जिन्होंने राजीव के राजीलोचन मंदिर का पुनरुद्धार किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आपका अगला क्वेश्चन भारतीय इतिहास से लिया गया है। चलिए तो इतिहास के प्रश्न को देखते हैं, इतिहास से संबंधित प्रश्न को। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 6 है, निम्नलिखित मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। अ दिया है चंद्रगुप्त, ब दिया है अशोक, और स दिया है बिंदुसार, और द दिया है दशरथ। ठीक है, तो सही उत्तर चुनना है। ठीक है, तो कोट दिया हुआ है आप लोगों को, यहाँ से आपको सही आंसर चुनना है। ठीक है, तो अ एवं ब ऑप्शन ए दिया है, ब ऑप्शन बी दिया है ब एवं स, ऑप्शन सी दिया है स एवं द, और ऑप्शन डी दिया है ब एवं द, और ऑप्शन ई दिया है अ एवं स। ठीक है, तो ये विभिन्न एग्जाम में पूछे गए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को सम्मिलित किया गया है, जिनके आने वाले एग्जाम में पूछे जाने की संभावनाएं हैं। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। ठीक है, तो बिल्कुल आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। ठीक है, बौद्ध धर्म के अनुयायी की अगर हम बात करें तो चंद्रगुप्त नहीं था। ठीक है, और चंद्रगुप्त मौर्य तो जैन धर्म के अनुयायी हुए थे। ठीक है, अशोक है बौद्ध धर्म के अनुयायी। ठीक है, बिंदुसार भी नहीं है। ठीक है, और दशरथ है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ब और द के साथ जाएगा। ठीक है, ब और द, जहाँ जहाँ पे हमें जिस ऑप्शन में ब और द देखने को मिलेगा वो हमारा क्या होगा, सही आंसर होगा। ठीक है, तो देखते हैं ऑप्शंस को। तो ब एवं द कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऑप्शन डी को, ऑप्शन डी में। ठीक है, ऑप्शन डी में ब एवं द देखने को मिल रहा है ऑप्शन डी में। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी होगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है।
ठीक है, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ था? ठीक है, तो ऑप्शन ए दिया है कुरनाल या कुणाल, ठीक है, ऑप्शन बी दिया है राखीगढ़ी, और ऑप्शन सी दिया है दैमाबाद, और ऑप्शन डी दिया है बनवाली, और ऑप्शन ई दिया है रोपड़। ठीक है, तो ये पीएससी के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दैमाबाद। ठीक है, तो हड़प्पा के काल का तांबे का रथ जो है दैमाबाद से प्राप्त हुआ था, दैमाबाद से प्राप्त हुआ था, ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 8 आपके स्क्रीन पर है। तो गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया? Option A Kusinara, option B Shravasti, और ऑप्शन सी लुम्बिनी, और ऑप्शन डी सारनाथ। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा कुशीनारा। ठीक है, तो गौतम बुद्ध ने कुशीनारा पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था। ठीक है, गौतम बुद्ध को जो महापरिनिर्वाण जो है कुशीनारा में प्राप्त हुआ था, ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो ऑप्शन ए दिया है, क्या दिया है? तांबा, और ऑप्शन बी दिया है स्वर्ण, और ऑप्शन सी दिया है चांदी, और ऑप्शन डी दिया है लोहा। ठीक है, तो पूछा गया है हड़प्पाकालीन स्थल में अभी तक कि किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है। ठीक है, तो हम बात करें हड़प्पाकालीन में तो तांबा की प्राप्ति हो चुकी है, स्वर्ण की भी प्राप्ति हो चुकी है, चांदी की भी प्राप्ति हो चुकी है, लेकिन लोहा जो है हड़प्पाकालीन स्थल में अभी तक की प्राप्त नहीं हुई है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ जाएगा, लोहा। ठीक है, तो हड़प्पाकालीन स्थल में अभी तक लोह धातु, लोहा की प्राप्ति नहीं हुई है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। एक मिनट, क्या है क्वेश्चन? मथुरा की शिल्पकला के लिए किस पत्थर का प्रयोग होता है? तो ऑप्शन ए दिया है संगमरमर, ऑप्शन बी दिया है काला पत्थर, ऑप्शन सी दिया है बलुआ, लाल बलुआ पत्थर। ठीक है, ऑप्शन सी क्या दिया है? लाल बलुआ पत्थर, और ऑप्शन डी दिया है ग्रेनाइट, और ऑप्शन ई दिया है सफ़ेद बलुआ पत्थर। ठीक है, तो ये पीएससी के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। ठीक है, पीएससी में 5 ऑप्शन दिए जाते थे पहले। ठीक है, तो पूछा गया है मथुरा की शिल्पकला के लिए किस पत्थर का प्रयोग होता था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लाल बलुआ पत्थर। ठीक है, तो मथुरा की शिल्पकला के लिए लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग होता था। ठीक है, लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग होता था, ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगले सेगमेंट में भारतीय राज्य व्यवस्था से क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो चलिए संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन, राज्य व्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चंस को देख लेते हैं। संविधान राज्य व्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चंस को। तो क्वेश्चन नंबर 11 आपके स्क्रीन पर है। लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? ऑप्शन ए दिया जनसंख्या, ऑप्शन बी दिया क्षेत्रफल, ऑप्शन सी दिया गरीबी, और ऑप्शन डी दिया भाषा।
ठीक है, तो क्वेश्चन में पूछा गया लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जनसंख्या। ठीक है, तो लोकसभा में राज्यों को सीटों का जो आवंटन है जनसंख्या के आधार पर होता है। ठीक है, जनसंख्या के आधार पर होता है। ठीक है, तो किस राज्य को कितने सीटें मिलेंगी ये जो है उस राज्य की जनसंख्या के आधार पर डिसाइड होता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या है? सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए? ऑप्शन ए दिया है 20, ऑप्शन बी दिया है 10 और ऑप्शन सी दिया है 8 और ऑप्शन डी दिया है 25। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट कीजिए। ठीक है, तो हम बात करें सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने की। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने की बात करें। ठीक है, तो सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम 10 वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ जाएगा। ठीक है, 10 वर्ष तक की क्या होना चाहिए, उच्च न्यायालय में एडवोकेट होना चाहिए कम से कम 10 वर्ष तक। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आ गया, वंदे मातरम गीत किसने लिखा है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, वंदे मातरम गीत किसने लिखा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है, तो वंदे मातरम गीत जो है बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 14 आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन क्या है, वोहरा समिति देश के अध्ययन के लिए बनाई गई थी। ऑप्शन ए पुलिस सुधार, ऑप्शन बी वित्तीय सुधार और ऑप्शन सी राजनेताओं तथा अपराधियों की साठगांठ और ऑप्शन डी राज्यपालों की नियुक्ति। ठीक है, तो वोहरा समिति जो है किसके अध्ययन के लिए बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा राजनेताओं तथा अपराधियों की साठगांठ। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। ठीक है, अपराधियों तथा राजनेताओं की साठगांठ के लिए बनाया गया था। ठीक है, हम बात करें वोहरा समिति की, तो वोहरा समिति जो है राजनेताओं तथा अपराधियों की साठगांठ के अध्ययन करने के लिए बनाया गया था, ताकि अपराधियों और जो राजनेताओं में जो साठगांठ होते हैं उनको क्या कर सके, उनके बारे में अध्ययन किया जा सके और उनको दूर किया जा सके कुछ समस्याओं को। ठीक है, तो वोहरा समिति जो है राजनेता तथा अपराधियों की साठगांठ के लिए बनाई गई थी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आ गया आपका क्वेश्चन नंबर 15 स्क्रीन पर। ठीक है, तो संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों द्वारा प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान है? ऑप्शन ए दिया 349, ऑप्शन बी दिया 350 और ऑप्शन सी दिया है 350 है और ऑप्शन डी दिया है 351। ठीक है, तो संविधान के कौन से अनुच्छेद में प्राथमिक शिक्षा को मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 350A। ठीक है, 350A। ठीक है, अनुच्छेद 350A में, ठीक है, राज्यों द्वारा प्राथमिक शिक्षा जो है मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान किया गया है संविधान में। ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 350A में, ठीक है, राज्यों द्वारा प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान है। ठीक है, जिसके माध्यम से ही प्राथमिक शिक्षा जो है मातृभाषा में दिए जाते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगले क्वेश्चंस में हम अर्थव्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चंस को लिए हैं। तो चलिए अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रश्नों को कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 है, वर्गीज कुरियन निम्न में से किससे संबंधित है? ठीक है, तो यहाँ पे वर्गीज लिखना छूट गया था, टाइपिंग मिस्टेक हो गया था। ठीक है, तो वर्गीज कुरियन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए दिया हरित क्रांति, ऑप्शन बी दिया श्वेत क्रांति, ऑप्शन सी दिया नीली क्रांति और ऑप्शन डी दिया पीत क्रांति। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट कीजिए। ठीक है, तो हम बात करें वर्गीज कुरियन की, तो वर्गीज कुरियन जो है श्वेत क्रांति के जनक थे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ जाएगा, श्वेत क्रांति। ठीक है, तो वर्गीज कुरियन जो है श्वेत क्रांति के जनक थे, ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर 17 आपके स्क्रीन पर। ठीक है, तो निम्नलिखित में से श्रमिकों हेतु कौन से प्रावधान मनरेगा सुनिश्चित करता है? ऑप्शन ए दिया कार्यस्थल पर पेयजल की सुविधा, ऑप्शन बी दिया महिला श्रमिकों के छोटे बच्चों हेतु शिशु सदन, और ऑप्शन सी दिया कम से कम 1/3 हितग्राही महिला होनी चाहिए जिन्होंने योजना के अंतर्गत निवेदन एवं पंजीकरण किया है, और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ठीक है, तो आप लोग इसका राइट आंसर कमेंट कीजिए। ठीक है, तो हम बात करें श्रमिकों हेतु कौन से प्रावधान मनरेगा के अंतर्गत किया गया है। ठीक है, तो कार्यस्थल पर पेयजल की सुविधा ये भी प्रदान किए गए हैं मनरेगा के अंतर्गत। महिला श्रमिकों के छोटे बच्चे हैं तो शिशु सदन ये भी प्रदान किए गए हैं। और कम से कम 1/3 हितग्राही महिलाओं हेतु महिलाएं होनी चाहिए जिन्होंने योजना के अंतर्गत निवेदन एवं पंजीकरण किया है, तो ये भी प्रावधान मनरेगा के अंतर्गत किए गए हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ जाएगा, उपरोक्त सभी। ठीक है, तो निम्नलिखित में से श्रमिकों हेतु कौन से प्रावधान मनरेगा के अंतर्गत किया गया है या मनरेगा जो है सुनिश्चित करता है, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा, मनरेगा सुनिश्चित करता है कि कार्यस्थल पर पेयजल की सुविधा हो, ठीक है, और महिलाओं के छोटे बच्चे हेतु शिशु सदन की व्यवस्था हो, और कम से कम, ठीक है, 1/3 हितग्राही महिलाएं हों जिन्होंने इस योजना के अंतर्गत, ठीक है, आवेदन एवं पंजीकरण किया हो, ठीक है, निवेदन एवं पंजीकरण किया हो। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन वर्तमान में भारत में कृषि बाजार व्यवस्था के संबंध में गलत है? तो ऑप्शन ए दिया कृषि बाजारों का व्यवस्थापन तथा बाजारों की पारदर्शिता, और ऑप्शन बी दिया बाजार स्थलों तक सड़कें तथा भंडार गृह जैसी ढांचागत सुविधाएं, और ऑप्शन सी दिया है कृषि मंडियों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों का मुक्त प्रवेश, और ऑप्शन डी दिया है कृषि उत्पादों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य नीति। ठीक है, न्यूनतम समर्थन मूल्य नीति। ठीक है, तो कौन से कथन गलत है ये पूछा गया है, गलत स्टेटमेंट पूछा गया है। ठीक है, तो कृषि बाजारों का व्यवस्थापन तथा बाजार में पारदर्शिता ये तो राइट है, राइट स्टेटमेंट है। ठीक है, और हम बात करें बाजार स्थलों तक सड़कें तथा भंडार गृह जैसे ढांचागत सुविधाएं, तो ये भी स्टेटमेंट क्या है, राइट है। ठीक है, और कृषि मंडियों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों का मुक्त प्रवेश, ये जो स्टेटमेंट है गलत है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। तो क्वेश्चन नंबर 19 आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन थोड़ा लंबा है, ठीक है, चलिए देख लेते हैं क्या है। निम्नलिखित कथन स्वतंत्रता के पश्चात भारत में हुए भूमि सुधार से संबंधित है। तो पहला स्टेटमेंट दिया है, सरकार ने बिचौलियों को हटाकर जोतने वालों को भूमि का स्वामी बनाया। और दूसरा स्टेटमेंट दिया है, सरकार ने भूस्वामियों से नया बंदोबस्त कर भू राजस्व में वृद्धि की। ठीक है, सरकार ने भूस्वामियों से नया बंदोबस्त कर भू राजस्व में वृद्धि की। और थर्ड स्टेटमेंट है, सरकार ने प्रत्येक काश्तकार की भूमि का अधिकतम आकार निश्चित किया। ठीक है, सरकार ने प्रत्येक काश्तकार की भूमि का अधिकतम आकार निश्चित किया। उत्तर निम्न कूट के आधार पर दीजिए। तो ऑप्शन ए दिया है 1 एवं 2 एवं 3 सही है, और ऑप्शन बी दिया है 1 एवं 2 सही है, और ऑप्शन सी दिया है 2 एवं 3 सही है, और ऑप्शन डी दिया है 1 एवं 3 सही है। चलिए तो इसमें दिए गए स्टेटमेंट में कौन सत्य है और कौन गलत है, इसकी हम सत्यता की जांच करते हैं। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट को हम देखते हैं, पढ़ते हैं क्या बोला है। सरकार ने बिचौलियों को हटाकर जोतने वालों को भूमि का स्वामी बनाया, ये स्टेटमेंट सही है। ठीक है, सरकार ने बिचौलियों को हटा करके क्या किया, जोतने वाले को क्या किया, भूमि का स्वामी बना दिया। ठीक है, बिल्कुल राइट है स्टेटमेंट। और सरकार ने भूस्वामियों से नया बंदोबस्त कर भू राजस्व में वृद्धि की, तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। उन्होंने कोई भू राजस्व में वृद्धि करने वाला काम नहीं किया था। ठीक है, तो सरकार ने प्रत्येक काश्तकार की भूमि का अधिकतम आकार निश्चित किया, तो ये भी स्टेटमेंट क्या है, सही है। सरकार ने प्रत्येक काश्तकार की जो भूमि का जो है अधिकतम आकार क्या किया, निश्चित किया। ठीक है, अधिकतम आकार उनका निश्चित कर दिया, मतलब इससे ज़्यादा भूमि मतलब काश्तकार के नहीं होंगे। प्रत्येक काश्तकार की भूमि का जो है आकार को क्या कर दिया, निश्चित कर दिया, अधिकतम आकार कितना होंगे ये इसको क्या कर दिया, निश्चित कर दिया। तो इसका स्टेटमेंट फर्स्ट और थर्ड क्या है, राइट है। तो जिस ऑप्शन में हमें फर्स्ट और थर्ड राइट देखने को मिलेगा वही हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो देखते हैं, तो फर्स्ट और थर्ड कहाँ पे सही देखने को मिल रहा है, तो ये हमें ऑप्शन डी पे देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, 1 एवं 3 सही है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, 1 एवं 3 सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 20 जो है। ठीक है, तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी में किन कार्यों को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई? ठीक है, ऑप्शन ए दिया जल संरक्षण और जल संचयन, और ऑप्शन बी दिया ग्रामीण सड़कों का निर्माण, और ऑप्शन सी दिया सरकारी संपत्ति यथा स्कूलों अस्पतालों का निर्माण, और ऑप्शन डी प्राथमिकता आधार पर ग्राम सभा द्वारा निर्धारित कार्य। ठीक है, तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना में किन कार्यों को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई है, ये पूछा गया है। ठीक है, तो हम बात करें महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत, ठीक है, तो जल संरक्षण और जल संचयन, ठीक है, इसको सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ जाएगा, जल संरक्षण एवं जल संचयन। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जल संरक्षण और जल संचयन को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई है। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगले क्वेश्चन हम भूगोल से रिलेटेड क्वेश्चंस को करेंगे। ठीक है, तो चलिए भूगोल के क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो भूगोल के क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 21 स्क्रीन पर है। चलिए क्या है क्वेश्चन, पश्चिमी भाग में हिमालय की श्रेणियों का दक्षिण से उत्तर की ओर निम्नांकित में से कौन सा क्रम सही है? ऑप्शन ए दिया है महान हिमालय, उसके बाद लघु हिमालय, फिर शिवालिक हिमालय। ऑप्शन बी दिया है शिवालिक, फिर लघु हिमालय, फिर महान हिमालय। ठीक है, और फिर लघु हिमालय, ऑप्शन सी दिया लघु हिमालय, फिर महान हिमालय, फिर शिवालिक, और ऑप्शन डी दिया है शिवालिक, फिर महान हिमालय और लघु हिमालय। ठीक है, तो पश्चिमी भाग में हिमालय की श्रेणियों का दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम पूछा गया है, दक्षिण से उत्तर की ओर। ठीक है, दक्षिण से उत्तर की ओर निम्नांकित में से कौन सा क्रम सही है? ठीक है, हम बात करें पश्चिमी भाग में हिमालय की श्रेणियों की, ठीक है, दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम की। ठीक है, तो पहले आएगा आपका शिवालिक हिमालय आएगा, ठीक है, फिर लघु हिमालय आएगा, फिर महान हिमालय आएगा। ठीक है, तो ये हमें ऑप्शन बी में देखने को मिल रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, शिवालिक, लघु हिमालय, फिर महान हिमालय, दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम की हम बात करें तो। ठीक है, तो हिमालय की श्रेणियों का दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम पहले शिवालिक आएगा, उसके बाद लघु हिमालय, फिर महान हिमालय। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है, क्वेश्चन नंबर 22। क्या है स्क्रीन, क्या है क्वेश्चन? ठीक है, भूकंप के समय किन तरंगों का उद्भव होता है? ऑप्शन ए दिया है BSL और ऑप्शन बी दिया है ABL और ऑप्शन सी दिया है RSL और ऑप्शन डी दिया है PSL। ठीक है, तो इसका राइट आंसर दीजिए, आप लोग कमेंट कीजिए। तो इसका राइट आंसर होगा PSL। तो इसका right answer option D PSL होगा। भूकंप के समय किन तरंगों का उद्भव होता है? तो भूकंप के समय PSL तरंगों का उद्भव होता है, ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 23 आपके स्क्रीन पर है। तो क्या है क्वेश्चन, सूर्य के गिर्द परिक्रमा में निम्न में से कौन सा ग्रह अधिकतम समय लेता है? Option A Prithvi, option B Brihaspati और ऑप्शन सी मंगल और ऑप्शन डी शुक्र। ठीक है, तो सूर्य के गिर्द में दिए गए ऑप्शन में अधिक समय जो है लेता है बृहस्पति लेता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ जाएगा। वैसे तो नेपच्यून ग्रह जो है सूर्य की परिक्रमा में अधिकतम समय लेता है। ठीक है, वैसे सौरमंडल के 8 ग्रहों की अगर हम बात करें तो उसमें से नेपच्यून ग्रह जो है सूर्य की परिक्रमा में अधिकतम समय लेता है, लेकिन दिए गए विकल्प में सूर्य की परिक्रमा में अधिकतम समय जो है बृहस्पति लेता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ जाएगा बृहस्पति। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 आपके स्क्रीन पर आ चुका है।
पृथ्वी की आयु की गणना की जा सकती है ऑप्शन ए एटॉमिक क्लॉक द्वारा, ऑप्शन बी बायोलॉजिकल क्लॉक द्वारा, और ऑप्शन सी दिया है कार्बन डेटिंग द्वारा, और ऑप्शन डी दिया है यूरेनियम डेटिंग द्वारा। ठीक है, तो पृथ्वी की आयु की गणना की जा सकती है, तो पृथ्वी की आयु की गणना जो है यूरेनियम डेटिंग द्वारा की जा सकती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ जाएगा, यूरेनियम डेटिंग द्वारा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 25 आपके स्क्रीन पर आ चुका है। तो इस भूमि को सिंचाई की आवश्यकता कम होती है क्योंकि वह पानी बचाती है, यह कौन सी है? ऑप्शन ए लाल, और ऑप्शन बी दिया है काली, और ऑप्शन सी दिया है लेटेराइट, और ऑप्शन डी दिया जलोढ़। ठीक है, तो बिल्कुल आप लोग इसका राइट आंसर को कमेंट कीजिए, आप लोग अगर आता है तो। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा काली। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा काली। ठीक है, तो काली मिट्टी को सिंचाई की आवश्यकता कम होती है क्योंकि इसमें जल धारण क्षमता अधिक होती है, और जल धारण क्षमता अधिक होती है तो क्या होता है, बहुत अधिक मात्रा में जल को क्या कर लेते हैं, अपने पास रख लेते हैं बचा करके। ठीक है, जिससे उनको पानी की आवश्यकता क्या होता है, कम पड़ता है। ठीक है, लंबे समय तक उनको पानी नहीं देंगे तब भी वो अपने पानी की आवश्यकता को क्या कर सकता है, पूरा कर सकता है, क्योंकि वो पानी बचा कर रखता है। ठीक है, अधिक उनकी जल धारण क्षमता अधिक होती है। ठीक है, इस भूमि को सिंचाई की आवश्यकता कम होती है क्योंकि वह पानी बचाती है, वह कौन सी है, तो काली मिट्टी है। ठीक है, काली मिट्टी। चलिए,
तो ये थे 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। ये पहले मॉडल प्रश्न पत्र का 25 क्वेश्चन आप लोग को करवा दिया गया है। इसके अलावा नेक्स्ट मॉडल प्रश्न पत्र हम लेकर बहुत जल्द आएंगे, तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर चैनल में पहली बार आए हैं, ठीक है, चैनल में आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए, जिससे नई आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। ठीक है, तो चलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।